As you know guys कि ओ लेवल के एग्ज़ाम आने वाले हैं, तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि ओ लेवल का एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है। सेकंड, जो बहुत से लोग प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं कि उनका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो उनको क्या करना है। थर्ड, अगर हम ओ लेवल का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाए जो वहाँ पर चेकिंग होगी, ठीक है, तो हमें वो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं, ये चीज़ें आपको याद रखनी है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और मेरे को सपोर्ट नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को दबा देना, ठीक है। तो दोस्तों हम लेके चलते हैं आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पर, जहां पर मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, जैसे कि मैंने किया है। उसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन आ रहा होगा, इस पर क्लिक करने के बाद डेस्कटॉप साइट पर क्लिक कर देना, जैसे कि मैंने किया हुआ है, और ये टिक मार्क का आपके में आने लगेगा। उसके बाद डेस्कटॉप साइट में सारी वेबसाइट्स ओपन होगी। और उसके बाद आपको क्या करना है, नाइलेट डॉट स्टूडेंट्स क्लिक करना है, सर्च कर देना है। तो सबसे पहले जो वेबसाइट मिलेगी गाइस, उस पर आपको क्लिक कर देना है, student information and enrolment system, ठीक है। इस पर आपने जैसे क्लिक किया आपकी एक्चुअल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ से आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। सबसे पहले यहाँ पर इसे कट कर देना है एंड यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है डाउनलोड एडमिट कार्ड, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जब गाइस आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप ऊपर देखेंगे कि यहाँ पर ओ लेवल यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में ओ लेवल पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर इनकी कुछ शर्तें हैं, इन्हें आपको एग्रीड करना है सारी को, ठीक है। यहाँ पर आपको डिक्लेरेशन मिलेगा, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एग्री, ठीक है। तो यहाँ पर एग्री पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एग्री पर गाइस क्लिक करेंगे तो ऊपर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये विंडो ओपन हो जाएगी। अब आप कैसे सर्च करना चाहते हैं, कैसे एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं, सर्च बाय एप्लीकेशन नंबर से या सर्च बाय रजिस्ट्रेशन नंबर से। तो मैं सर्च बाय रजिस्ट्रेशन नंबर पर क्लिक कर देता हूँ गाइस, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, आपको एग्जामिनेशन ईयर में आपको 2021 सेलेक्ट कर लेना है। एग्जामिनेशन नेम में आपको जुलाई 2021 सेलेक्ट कर लेना है। एंड यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर और enter DOB date of birth डाल देता हूँ। और डेट ऑफ बर्थ आपको कैसे डालनी है ये भी मैं भी आपको बताऊंगा। इसी में बहुत से लोग गलती कर रहे हैं जिसके कारण उनका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है।
सो गाइज, अब हम समझ लेते हैं कि हमें डेट ऑफ बर्थ कैसे डालनी है। D D M M Y Y ये हमें फॉर्मेट दिया हुआ है। डी डी मतलब कि आपका जो दिन है, जो तारीख है, जिस दिन आप पैदा हुए हैं, ठीक है, वो है 1 जनवरी, ठीक है। अब आपकी कोई भी हो सकती है, मैंने एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर 1 लिखा है, ठीक है, 1 जनवरी हो गया। अब एम एम मंथ में हो गया, जे ए एन डालेंगे, ना कि आप पूरी जनवरी लिखेंगे। और डैश ऐसे ही लिखा लगाना है, जे ए एन मतलब कि किसी भी मंथ में आप पैदा हुए हो तो आपका सिर्फ आपको जे ए एन जनवरी के लिए, फरवरी के लिए एफ ई बी, मार्च के लिए एम ए आर, जो भी दिसंबर है, जो भी मंथ है आपका, उसके 3 वर्ड्स ईजिली आपको लेने हैं आगे के, ठीक है। उसके बाद डैश करके जो भी आपका ईयर है वो आपको लिख देना है, बस हो गई डेट ऑफ बर्थ। इसमें बहुत से लोग गलती करते हैं, ये गलती आपको नहीं करनी है।
डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आपको यहाँ पर कैप्चा कोड डालना है, जैसे कि यहाँ पर मैंने डाल दिया है, ठीक है। उसके बाद गाइज आपको क्या करना है, यहाँ पर व्यू पर क्लिक कर देना है, राइट। व्यू पर मैं क्लिक करूँगा गाइज। व्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कि एडमिट कार्ड आ चुका है। यहाँ पर मैंने ब्लर किया हुआ है सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए गाइज, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे लिखा हुआ your admit card is ready to be printed, so please click on the below button to print download your admit card. तो सिंपली आपको क्या करना है, print theory examination admit card लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्या लिखा हुआ है, it is mandatory to bring this admit card along with your valid original registration allocation cum identity card issued by NIELIT to the examination hall and at the venue the address of which is given above, additionally along with any other valid original photo identity card such as a driving license लेके जाना है या passport, PAN card, Aadhaar card हो, ETC, ठीक है। तो आपको इनमें से कोई एक चीज़ लेके जानी है to the examination centre as proof of your identity, ठीक है। एंड यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है वो आपको समझना है, NIELIT reserves the right to cancel the examination partially or fully of candidate without assigning any reason thereof, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है कि नाइलेट के पास राइट्स हैं जो कि आपका ओ लेवल का एग्ज़ाम कैंसिल कर सकता है अगर आप इनमें से कोई भी चीज़ नहीं लेकर जाते हो, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। तो ये तो हो गई दोस्तों कि हमें एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है। अब यहाँ पर जो बोला हुआ है registration allocation cum identity card, ये कैसे डाउनलोड करना है, इस पर अब हम लेकर चलते हैं आपको। गाइस ये डाउनलोड तो हो चुका है, लेकिन अभी आपकी मेमोरी कार्ड में या आपकी फ़ोन स्टोरेज में नहीं पहुँचा होगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, ऊपर आपको एक प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा लाइक this, ठीक है। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही गाइस आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आप देख सकते हैं गाइस यहाँ पर पूरी पीडीएफ आ जाएगी और आपको यहाँ पर पीडीएफ का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। That's mean कि ये डाउनलोड होने लगा है, ठीक है। अब यहाँ पर गाइस आ चुका है आपकी डॉक्यूमेंट जो कि हमारा सेव हो जाएगा हमारी ड्राइव में। तो आपको क्या करना है, सेव पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही मैंने सेव पर क्लिक किया ये हमारा डाउनलोड हो चुका है ड्राइव में। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर ये डाउनलोड हो चुका है, अपलोडेड वन फाइल लिख कर आ रहा है, ठीक है। ऐसे ही आपको क्या करना है, हमारा registration allocation cum identity card भी डाउनलोड करना है, उसके ऊपर भी हम लेकर चलते हैं हम आपको होम स्क्रीन पर। तो गाइस हम आ चुके हैं होम स्क्रीन पर। होम स्क्रीन पर आने के बाद ऊपर आपको लॉगिन का ऑप्शन मिल रहा होगा, इसमें आपको यूज़र टाइप में कैंडिडेट सेलेक्ट करना है, यूज़र आईडी में आपको अपनी यूज़र आईडी डालनी है, पासवर्ड में आपको अपना पासवर्ड डालना है, नीचे कैप्चा कोड आ रहा होगा उसमें आपको ये कैप्चा कोड डाल देना है जो भी नीचे आ रहा हो, ठीक है। उसके बाद आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। रजिस्ट्रेशन आईडी डाउनलोड करने का यही एक तरीका है। जैसे ही आप दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो ये लॉगिन हो चुका है। अब आप यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, click here to print the registration ID card, यही वहाँ पर बोला गया है, राइट। तो आपको सिंपली क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही गाइस आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप ऊपर देख सकते हैं कुछ ऐसा ऑप्शन आ जाएगा आपके पास।
कोर्स नेम पर आपको क्या करना है, यहाँ पर ड्रॉप डाउन मेनू से यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। ओ लेवल का ऑप्शन आ रहा होगा, मेरे में नहीं आ रहा है क्योंकि मैं ओ लेवल ऑलरेडी कर चुका हूँ, राइट दोस्तों। तो उसके बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पर ओ लेवल सेलेक्ट करने के बाद व्यू आईडी कार्ड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप व्यू आईडी कार्ड पर क्लिक कर देंगे, उसके बाद जो मैंने एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का प्रोसेस दिखाया था, वैसे ही आपको प्रिंट पर क्लिक करके उसे भी डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। ये तो हो गई हमारी जो दोनों चीज़ें डाउनलोड। अब हम बात करते हैं कि जिनका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है वो लोग क्या करें, राइट। तो उनके लिए दोस्तों यही है कि अपनी डिटेल सारी सही से फिल करें। अगर तब भी नहीं हो रहा है, जैसे मैंने बताया है कि आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ कैसे फिल करनी है, वैसे आप अगर फिल कर रहे हैं सारी चीज़ें और आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कुछ बंदों का अपलोड हो जाता है और कुछ बंदों का नहीं होता है, ऐसा हर बार ही होता है, ठीक है। तो आपको थोड़ा वेट करना है, उसके बाद आपका भी एडमिट कार्ड अपलोड हो जाएगा। कुछ दिन तक आप वेट कीजिए, जैसे कि आप ट्राई करना है दो सितंबर को आप तक का हो जाएगा, ठीक है। अगर फिर भी नहीं होता है तो आपको एक बार नाइलेट से कंफर्म कर लेना है या अपने इंस्टीट्यूट से भी कंफर्म कर लेना है।
तो गाइज़ कैसा लगा ये वीडियो? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आप इस चैनल पर नए हैं तो मेरे प्रीवियस वीडियो भी देख, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे अगर आप O Level का एग्जाम देने जा रहे हैं। सो गाइज़ आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।